ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। जब से कोरोना महामारी का दौर जारी है, हर बात को उसी से जोड़ने की बात अब आम होती जा रही है। और फिर गोदी मीडिया, फिर टीवी से लेकर अखबार तक किसी मखसूस समाज को इसका जिम्मेदार ठहराने का तो गोया मुकाबला लगा हुआ है। थोड़ा संजीदगी से सोचने की ज़रूरत है। पूरी दुनिया में भारत की पहचान ही अनेकता में एकता है, पर जब से मोदी हुकूमत इख्तदार पजीर हुई है तब से मुस्लिम माशरे को किसी न किसी बहाने से निशाने पर लाया जा रहा है। बेलगाम शहर की अपनी तारीख रही है कि एक अरसे से हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल देखी जाती है। कई सारे बुजुर्ग इसकी दलील भी देते हैं। बाजारों में, मोहल्लों, गलियों में ऐसे कई चौराहे हैं जहां पर गंगा जमुनी तहजीब को देखा जाता था। मुहर्रम, ईद मिलाद, गणेश, शिव जयंती या फिर अंबेडकर जयंती में दोनों समाज का इत्तेहाद नजर आता था। मुश्किल दौर में एक दूसरे का सहारा बनने और हौसला दिलाने की कोशिश की जाती थी। मंदिर की घंटी और अजान एक साथ हुआ करती थी। हमने हमारे बुजुर्गों से सुना कि इससे पहले भी कभी महामारी हुई थी, तब दोनों समाज के लोग मुत्तहिद होकर उससे लड़ा करते थे। इत्तेहाद जिंदगी और इंतशार मौत है। अगर समाज किसी भी परेशानी आफत बला से मुत्तहिद होकर लड़ता है तो जीत जाता है और मुंतशिर होता है तो, तो कीड़े मकोड़े की मौत मरता है। लिहाजा आज भी अगर धर्म, भाषा, जात पात का तफरका किए बगैर लड़ते हैं तो कोरोना महामारी क्या कोई भी आफत इस मुल्क का कुछ बिगाड़ नहीं सकती। तभी तो इस मुल्क को मुत्तहिद होकर हमने आज़ाद किया था। टीपू सुल्तान, शाह वलीउल्लाह, अशफाकुल्लाह खान, अब्दुल हमीद से लेकर महात्मा गांधी, नेहरू, भगत सिंह तक एक तवील फहरिस्त है। पर यह एक अफसोस का मकाम ही कह सकते हैं कि धर्म मजहब की बुनियाद पर सियासत लड़ी जाने लगी और जिन अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा देकर अपनी जानों के नजराने पेश करने वाले मुसलमानों को मुल्क की मोहब्बत का सर्टिफिकेट पूछने लगे तो इससे बढ़कर क्या बदकिस्मती हो सकती है। बंटवारे के बाद भी इस सरजमीन में मुसलमानों ने अब्दुल कलाम जैसे सपूतों ने देश की खातिर अपनी सलाहियत, अपना सब कुछ निछावर कर दिया। आज भी मुसलमान इसी सरजमीन की मिट्टी में सज देकर अपना माथा सजाते हैं, लेकिन यह भी देखा जा रहा है कि मुसलमानों के तमाम कुर्बानियों को फरामोश कर हमेशा कटघरे में खड़ा करने की मुनज़्ज़म साजिश मुस्तकिल जारी है। क्या यही वह भारत है जिसका ख्वाब तमाम मुजाहिद आज़ादियों ने देखा था? आखिर सत्ता की कुर्सी हासिल करने के लिए क्या भाई भाई का खून करने का एक ही रास्ता बचा था? छोटी सी छोटी बात को हिंदू मुस्लिम का रंग देकर नफरत का जहर घोलकर आखिर कौन सा रामराज यहाँ लाना चाहते हो? क्या वाकई अकलियतों पर ज्यादती करके इन्हें अछूता बनाने से ही भारत विश्वगुरु बनने जा रहा है? कभी मॉब लिंचिंग तो कभी गोरक्षा, कभी तीन तलाक, कभी अयोध्या, कभी एनआरसी, अब एक बार फिर कोरोना महामारी के लिए भी मुसलमानों को जिम्मेदार ठहराना किस तास्सुब से मुतासिर है, जिहादी दहशतगर्द, कभी लव जिहाद, अब कोरोना जिहाद, आखिर किस कदर नफरत है तुम्हारे अंदर मुस्लिम माशरे को लेकर? इस समाज से नफरत करके आखिर ऐसा कौन सा सुख इत्मीनान तुम्हें हासिल होता है? कब तक तुम नफरत के जरिए तख्त हासिल करते रहोगे? भारत के नौजवानों को कौन सा मुस्तकबिल देना चाहते हो? और मीडिया तो जमहूरियत लोकतंत्र का चौथा सुतून होता है। हुकूमत से मीडिया सवाल इसलिए भी करता है ताकि अपनी गलतियों को सुधार कर बेहतर फैसले ले सके, लेकिन मोदी हुकूमत में मीडिया गोदी मीडिया बन गया। ज़मीर फरोश लोगों की भरमार मीडिया में होने लगी है। एक ही एजेंडे पर बहस मुबाहसे चलने लगे। हर मामले को हिंदू मुस्लिम किया जाए ताकि अवाम असल मुद्दों पर ही सवाल ना करे। और पिछले कुछ सालों से यही चल रहा है। आज फिर कोरोना महामारी जो एक आलमी वबा की जद में पूरी दुनिया आई हुई है, पर यहाँ पर भी मजहबी रंग दिया गया कि भारत में तबलीगी जमात की जानिब से ही कोरोना जिहाद के तौर पर फैलाया गया। अब इसे मीडिया सुबह शाम चला रहा है और अब इसका असर भी होना शुरू हुआ है। गरीब मुसलमान सब्जी फ्रूट बेचकर अपना गुजारा करता है, इन्हें गली मोहल्लों में आने से रोका जा रहा है, इन्हें बेरहमी से पीटा जा रहा है, मीडिया के जरिए झूठ फैलाया जा रहा है। किसी की जेब से गलती से भी नोट गिरी हुई है तो इसको भी ब्रेकिंग न्यूज के जरिए पेश किया जा रहा है और जानबूझकर एक समाज की तरफ से यह नोट फेंके जा रहे हैं। बेलगाम में इसी तरह की झूठी खबरें फैलाई जा रही है। हब्बनहट्टी, खानापुर, नाजर कैंप, विष्णु गली, नाजर कैंप, विष्णु गली, वड़गांव, यहाँ पर कुछ नोट किसी के जेब से गलती से गिरे हैं या फिर साजिश के तहत ताकि किसी मखसूस समाज को जिम्मेदार ठहराया जाए इसलिए फेंके गए थे, जिसे अखबारों में खूब चलाया जा रहा है कि जानबूझकर कोरोना फैलाने के लिए यह तरकीब की जा रही है। ताज्जुब तो यह है कि इंतजामिया भी इस पर खामोश है। मेरा सवाल उन मीडिया वालों से है, आखिर बेलगाम जैसे शहर में आखिर नफरत का माहौल बनाकर किसी समाज को निशाना बनाने से क्या हासिल होता है? किस हद तक गिर जाते हो तुम? क्या खून खराबा फसाद से तुम्हारे दिल को ठंडक मिलती है? आखिर भाईचारे, एकता, इंसानियत के दुश्मनों को कोई पूछने वाला है क्या नहीं? पर इन तमाम सवालात का जवाब बहुसंख्यक समाज के लोगों को ही तलाशना होगा। मुस्लिम समाज डर के साये में है। अगर फिर से वही एकता, बंधुत्व, भाईचारे को आम करना है तो फिर से भरोसे को कायम करने के लिए पहले वाला माहौल बनाना पड़ेगा। यकीनन नौजवान नस्ल तास्सुब और नफरत फैलाने वाले तंजीमों का शिकार बन रही है। फेसबुक, व्हाट्सएप के जरिए जहर घोलने की साजिश मुस्तकिल जारी है। आज भी कुछ तंजीमें, समितियां बेलगाम शहर में है जिनकी विचारधारा गोडसेवादियों से अलग है, तो उन गांधीवादी विचारधारा के लोग आगे आए और एक बार फिर वही भाईचारगी और गंगा जमुनी तहजीब के माहौल को बढ़ावा देने की कोशिश करो। चलो हम सब मिलकर एक और जंग आज़ादी महामारी के साथ उन सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ भी लड़ेंगे जो इस देश को तोड़ने का ख्वाब देख रहे हैं, झूठे राष्ट्रवाद का नकाब ओढ़कर संविधान को खत्म करना चाहते हैं, आने वाले चुनाव को भी रोकना चाहते हैं, लोकतंत्र को खत्म करना चाहते हैं, ताकि देश यूं ही नफरत की आग में जलता रहे। कोरोना से भी खतरनाक वायरस सांप्रदायिकता का है। कोरोना से यकीनन हम जंग जीत जाएंगे, पर क्या इस सांप्रदायिकता के विषाणु या जरासीम को हम शिकस्त दे पाएंगे। सभी को बड़े संजीदगी से सोचने की ज़रूरत है। कहीं किसी मजहब से नफरत के जुनून में बहुत कुछ गंवाना बैठे और हमारे हाथ में कुछ भी ना रहे। वक्त चला जाएगा और आप हाथ मलते बैठ जाएंगे। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।